आज की कहानी का शीर्षक है, बेटियाँ घर की शान होती हैं। एक दिन की बात है, जब मैं दोपहर को अपने काम से घर लौटा तो देखा कि मेरी बेटी पायल ने अपना गुल्लक तोड़ दिया था। वो एक छोटे से दुपट्टे में पैसे समेट रही थी। उसकी आंखों में एक अजीब सी चमक थी, लेकिन उसके चेहरे पर गंभीरता साफ झलक रही थी। मैंने हंसते हुए पूछा, पायल, ये गुल्लक क्यों तोड़ा? वो चुपचाप खड़ी रही। फिर अचानक उसकी आंखों से आंसू छलकने लगे और वो दौड़कर मुझसे लिपट गई। उसकी आवाज़ में एक दर्द था जब उसने कहा, पापा, चाची बहुत बीमार हैं, चाचा काम पर गए हैं और चाची को तेज़ बुखार है, वो दर्द में कराह रही हैं। मैं हैरान रह गया। मेरी बेटी की मासूमियत और करुणा देखकर मैं भावुक हो गया। मैंने थोड़ा ठहर कर उससे कहा, लेकिन बेटा, तुम्हारी माँ और चाची का झगड़ा है, फिर तुम ये सब क्यों कर रही हो? पायल ने अपनी बड़ी बड़ी आंखों में गंभीरता भरते हुए कहा, पापा, मम्मी और चाची का झगड़ा है, हमारा नहीं। उसके शब्दों ने मेरे दिल को छू लिया। उसकी सोच कितनी गहरी और प्यारी थी। वो सिर्फ प्यार और इंसानियत को समझती थी, ना कि झगड़ों को। तुरंत मैंने अपने छोटे भाई को फ़ोन किया और उससे पूछा, कहाँ हो? वो बोला, भैया, मैं काम में फंसा हूँ, शाम तक घर पहुँच पाऊँगा। मैंने बिना देरी किए डॉक्टर को बुलाया और बहू का इलाज करवाया। जब डॉक्टर ने अपनी फ़ीस मांगी तो मैं अपनी जेब से पैसे निकालने लगा। तभी पायल ने मेरे हाथ को रोक लिया और बोली, डॉक्टर अंकल, ये पैसे मत लीजिए, आप ये हमारे गुल्लक के पैसे ले लीजिए, ये मैंने चाची के लिए रखे हैं। डॉक्टर साहब ठिठक कर रुक गए। उन्होंने मेरी ओर देखा जैसे पूछ रहे हों, माजरा क्या है? मैंने उन्हें सारी बात बताई। डॉक्टर साहब की आंखों में भी पानी आ गया। उन्होंने पायल के सिर पर हाथ फेरते हुए कहा, बेटियों की इतनी करुणा और प्रेम देखकर मैं अभिभूत हूँ। मुझे आपकी फ़ीस की ज़रूरत नहीं, बल्कि इन पैसों से आप अपनी बेटी की शादी में मेरी तरफ से एक तोहफ़ा ज़रूर दीजिएगा। उस समय मैं सोचने लगा कि ये छोटी सी बच्ची कितनी बड़ी सीख दे गई। हम बेटों की चाह में बेटियों का गर्भपात क्यों करवा देते हैं? बेटियां भी किसी तरह बेटों से कम नहीं होती। वे परिवार की असली शक्ति और प्यार का स्रोत होती हैं। पायल की मासूमियत और करुणा ने मुझे बहुत कुछ सिखा दिया। बेटी का प्यार निस्वार्थ होता है। वो अपनी भावनाओं से परिवार की नींव को मजबूत करती हैं। हम सबको अपनी बेटियों को वही प्यार और सम्मान देना चाहिए जो वे वास्तव में हकदार हैं, जो प्यार और इंसानियत की मिसाल होती हैं। ये कहानी हमें याद दिलाती है कि बेटियां घर की असली शान होती हैं और उनका मूल्य हमें समझना चाहिए। दोस्तों, आपकी क्या राय है? अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आगे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। Thanks for watching.